गुड इवनिंग इस्टोंट स्वागत है आप सबे का इस वीडियो में इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि हम लोग चांसलर पोर्टल में किस तरीके से रेजिस्ट्रेशन करना है अगर आप 2024 में जहारखंड के किसी भी युणिवर्सिटी में एडमिस्ट्र लेना चाते हैं खास करके BBMKU में और BBU में तो आप लोग को जान लेना चाहिए कि चांसलर पोर्टल क्या होता है Chancellor Portal एक ऐसा जगह है, जहां पर जहारकंट की सभी University वहां पर registered है, आपको वहां पर सारी University के बारे में information मिल जाएगा Chancellor Portal पर तो चलिए हम लोग देखते हैं कि Chancellor Portal पर कैसे registration करते हैं, सबसे पहले आप Google में आ जाएंगे, Google में search करेंगे Chancellor Portal जैसे ही आप Chancellor Portal सर्च करेंगे, तो आपके पास Chancellor Portal का पहला website आएगा, हम जूम करके रखते हैं यह सारा चीज को, जूम करते हैं, देखेंगे, आपर Chancellor Portal का पहला आपको आजाएगा, तो इस पे आपको बस क्लिक करना है, इसमें हम आपको registration का process बताएंगे, form fill up का process दो तारीक को बताएंगे, क्योंकि दो तारीक से आप लोग का Chancellor Portal उपन होगा, अभी देखेंगे क्या है कि आपका जब Chancellor Portal का पहला साइट पर उपन करेंगे, तो आपका कुछ ऐसा कुल जाएगा, है यहां पर आपको सारा चीज का information मिल जाएगा, जैसे कि देखेंगे, यहां पर कुछ announcement कि आपके कॉलेज में जिस परकार का भी admission चालू होता है, यूजी का चाहे पीजी का, अभी यूजी का चालू होगा, तो आपको यहां पर दिख जाएगा, यहां पर जो information एकली केर करेंगे, तो आपको दिख जाएगा, कि कौन सा कॉलेज का है, किस चीज के लिए है, बहुत about, यहां पर दिख जाएगा, कि अभी अधी 2023 के बनाप, यहां पर जो घल सोरीज के जो सबनेकर बा टारीख को दो कर दिखेंगे, कैसीburger तो इससे पहले आपको क्या करना है कि यहां पर फॉर्म फिल अप करना है यहां पर अभी आप फॉर्म फिल अप करेंगे तो आपका रजिस्टेशन नंबर आपको मिल दाएगा सबसे पहले देखिए आपको यहां पर क्या करना है आपको अपना नेम लिखना है जैसे कि मेरा नाम है, गौरव ठीक, गौरव कुमार हमको अपना नाम लिकना है, फिर हमको अपना registered email जो भी आप यहां पर देंगे, वह एकदम registered होना चाहिए, इसलिए registered होना चाहिए क्योंकि आप लोग का 4 साल का graduation, इस graduation के दोरान, आपको यह email ID और user name का जरूरी time time पर पढ़ते तो इसलिए आप लोग अपना verified email address दे जो आप लोग चलाते हों जैसे कि यह हम अभी देते है धनबाद Maths Academy यह दे दिये ठीक और उसके बाद अभी हम अपना username चूज कर लेते हैं जैसे कि आप लोग अपने ही साफ से चूज करेंगा हम यह आप अपना बना रहे है यूजर नेम चूज करने से पहले देखिए आपको क्या है यह पे कुछ लिखा हुआ red color से यूजर नेम जब भी आप चूज करेंगे तो A से लेके Z तक के बीच का alphabet रहेगा उसमें से आप 0 से लेकर के 9 तक जैसा चीजों को डाल सकते हैं या फिर आप इस तरीके का जैसे की एक्जामपल में विदिया वा kumar underscore one इस तरीके साफ यूजर नेम बना सकते हैं तो हम अभी बनाएंगे हम कुछ उस तरीके का नहीं बनाएंगे हम जो बनाएंगे और हाँ द्यान रहा है कि आप यूजर नेम में कैपिटल लेटर का यूज नहीं कर सकते हैं यूजर नेम में हैं गौरफ 526 हम बना लिए ठीक जैसे की ये मेरा यूजर नेम और इसको जो भी आप यूजर नेम बनाएंगे तो उसको आप जो है अपने डायरी में या फिर को कोई सब यह जगह पर आप नूट कर रखेंगे जहां पर आप जिस चीज का आपका important सा document जहां पर रहा था उसचीज पर आप इसको नूट करके रख लेंगे जैसे ही है आप यह देंगे तो फिर उसके बाद नंबर देंगे नंबर के लिए कैसे आप जो है अपने प्र पर दबाएंगे, sign up का button पर दबाएंगे, तो आपके पास देखे, OTP आएगा, सबसे पहले तो, OTP आगया, OTP आजाएगा, तो इसको OTP लिख करके verify कर लेंगे, तो आपको बोला जा रहा है कि student has been successfully, आपने successfully registered कर लिया है, अब अपने login page पर आई है, तो यहाँ पर click कर देंगे, या फिर home page पर भी click करेंगे, तो आपका यही चीज खूलेगा, तो यहाँ पर हमने अपने username क्या दिया था, गौरव यह दिया था, फिर password क्या दिया था, पासवर्ड यह लिख लिख लिए हमने, फिर यह CAPTCHA भी लिख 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 लिए, login कर लिए, login कर लिए, login का बटन पर जैसे ही दवाएंगे, तो आपके सामने यह पूरा dashboard उपन हो जाएगा, यहाँ से आप अपने university में, यहाँ सारे भी form निकलते हैं, आप उसको यहाँ से फिल अप कर सकते हैं, सबसे पहले यह basic चीज के बारे म बता दे, अगर आप यहाँ पर फोटो अपने लगाएंगे, तो फोटो आपका लग जाएगा, यहाँ आपका यूजर निम यह है, email id यह, mobile number यह है, अगर आपको को करना है, चूज करना है, तो अभी आप अंडर ग्रेजुएट के लिए कर रहा है, तो यूजी करेंगे, आपको दोजार चॉबिस के लिए अपलाई करना है, लेकिन भी form नहीं निकलावा, तो देखिए, अभी दोजार चॉबिस के लिए अपलाई नहीं होगा, दो तारिक यहां पर आपको तमाम सारी उनिवर्सिटी दिख जाएगी, जो जो चांसलर पोर्टल यानि जारकंड के अंतरगत आती है, जैसे कि बी बी एम के यू, ओलन यूनिवर्सिटी, जे आरस यू, जमसितपूर, वोमन, निलांबर, पितांबर, तो यह तमाम सारी रांची जाते हैं, तो आपको अभी कुछ नहीं दिखेगा, इसलिए नहीं दिखेगा क्योंकि अभी आप लोग का फॉर्म फिलप का डेट चालू नहीं हुआ है, दो तारिक 2 मार्थ से चालू हो जाएगा, अभी आप मान लिजे कि आप अपना मुबाइल नंबर आपको चेंज करन सकते हैं, फिर यहां से आप अपने पासवर्ट को चेंज कर सकते हैं, जो भी है, तो यहां से आप यह सारा चीज कर सकते हैं, अगर आप पेमेंट करते हैं, तो पेमेंट की हिस्ट्री आपको यहां पर दिख जाएगी, अगर आपने कोई फॉर्म फिलप किया होगा, व्यू एप्लिकेशन पर तो यह था आप लोग का जो है रजिस्टेशन का प्रोसेस के चांसलर पूर्टल में किस तरीके से रजिस्टेशन कर लेते हैं अभी हम लोग फॉर्म नहीं फिल अप करेंगे दो तारीक को है ना जैसे ही आप लोग का फॉर्म का डेट निकल जागा दो उस दीन हम लोग फॉर्म फिल अफ करके आपको दिखाएंगे तंब तक के लिए वेट कीज़ का आप लोग ज एक दम दियानना से हम लोग को ब्र नहीं होता है तो विलाल इस वीडियो में मिलते है वाम लोग अगले वीडियो में जिस समय हम लोग फॉर्म लॉप तो वहाँ पर हम लोग दिखाएंगे फिलाल के लिए इतना ही धन्यवाद